मोदी सरकार के नाकामयाबियों का काला चिट्ठा एक बार फिर सामने आ गया है। जब राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के दो सदस्यों पीसी मोहनन और जेवी मीनाक्षी ने सरकार के साथ कुछ मुद्दों पर असहमति होने के कारण इस्तीफा दे दिया। पीसी मोहनन भारतीय सांख्यिकी सेवा के पूर्व सदस्य हैं। वो आयोग के चेयरपर्सन भी रह चुके हैं। वहीं Meenakshi Delhi school of economics में प्रोफेसर है। आयोग में सिर्फ़ यही दो सदस्य थे जो गैर सरकारी थे। नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन का काम तमाम सरकारी आंकड़ों को जारी करना है। बताया जा रहा है कि नेशनल सैंपल सर्वे के द्वारा 2017-18 में रोज़गार को लेकर एक सर्वे किया गया था और उस सर्वे को नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन ने 5 दिसंबर 2018 को ही मंजूरी दे दी थी। पर मंजूरी देने के दो महीने के बाद भी इस डेटा को रिलीज़ नहीं किया जा रहा था। इस रिपोर्ट में रोज़गार और बेरोजगारी के आंकड़े होते हैं जो मोदी सरकार लोगों के सामने नहीं लाना चाह रही थी। और अब राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के दो सदस्यों के इस्तीफा देने और लगातार विपक्षी दलों के नेताओं द्वारा मोदी सरकार पर निशाना साधने के बाद अब नेशनल सैंपल सर्वे का वह सर्वे आखिरकार सामने आ गया है जिससे केंद्र सरकार घबराई हुई थी। नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के चेयरपर्सन खुद यह मान रहे थे कि उनके द्वारा जो भी डाटा जारी किया जाता है, उससे सरकार गंभीरता से नहीं लेती और आंकड़ों को सार्वजनिक करने में बाधा उत्पन्न करती है। आयोग के एक पूर्व सदस्य ने बताया कि कैसे सरकार जिन आंकड़ों से सहमत नहीं होती, वह उन्हें पलट देती है या फिर पब्लिश ही नहीं होने देती। इस पूरे मामले पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने बुधवार को नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि हम राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की मौत का शोक बनाते हैं। साफ़ सुथरे जीडीपी डेटा और रोज़गार डेटा को रिलीज़ करने के लिए इनकी साहसिक लड़ाई को आभार के साथ याद करते हैं। उन्होंने कहा कि इस आयोग की आत्मा को शांति मिले, जब तक कि इसका दोबारा जन्म ना हो जाए। अब मजबूरन ही केंद्र सरकार को उस डेटा को पब्लिश करना पड़ा है जो मोदी सरकार की हकीकत और जुमले वाली राजनीति का सच बयां करती है। बिज़नेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक एनएसएसओ की पीरियडिक लेबर फोर्स सर्वे की रिपोर्ट बताती है कि देश में बेरोजगारी की दर साल 2017-18 में बीते 45 साल के मुकाबले सबसे ज़्यादा 6.1 फ़ीसदी पर पहुँच गई है और इन्हीं आंकड़ों को मोदी सरकार चुनाव के समय सबके सामने लाना नहीं चाह रही थी। रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ के बाद से बेरोजगारी की दर अपने उच्चतम स्तर पर है। 45 सालों में देश में इतने लोग बेरोजगार नहीं हुए जितने एक साल के भीतर ही मोदी सरकार में हो गए। बिज़नेस स्टैंडर्ड रिपोर्ट के मुताबिक शहरों में बेरोजगारी की दर ग्रामीण इलाकों की तुलना में ज़्यादा है।
2017-18 के दौरान शहरों में बेरोजगारी की दर जहां 7.8 फीसदी रही। रिपोर्ट के अनुसार 17-18 में ग्रामीण इलाकों में बेरोजगारी की दर 5.3 फीसदी रही। रिपोर्ट के अनुसार 17-18 में ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुष बेरोजगारी दर 17.4 फीसदी तक पहुंच गई, जबकि इस दौरान महिला बेरोजगारी दर ग्रामीण क्षेत्रों में 13.6 फीसदी रही। अगर हम 2011-12 की बात करें तो यह बेरोजगार दर 5.0 और 4.8 फीसदी थी। शहरी इलाकों में सबसे ज़्यादा लोग बेरोजगारी का सामना कर रहे हैं। 2017-18 में शहरों में बेरोजगारी दर पुरुषों में 18.7 और महिलाओं में 27.2 रही, जो कि ग्रामीण इलाकों की तुलना में ज़्यादा है। यह सभी आंकड़े काफ़ी चौंका देने वाले हैं। जुमलों वाली मोदी सरकार जो कि सिर्फ हिंदू मुस्लिम की राजनीति करना जानती है, उसका सच अब सबके सामने आ गया है कि कैसे देश भर के युवा बेरोजगार हो रहे हैं और सरकार उन आंकड़ों को लोगों तक पहुंचने ही नहीं देती। धन्यवाद।
नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।